बारवी क्लास में पढ़ने वाली सीधी साधी एक लड़की अचानक चौप पड़ी खबर ही कुछ ऐसी थी उसकी बड़ी बहन ने बताया कि उसके लिए एक फिल्म का उफर आया है स्कूल का डांस और थेटर अलग बाती पर फिल्म घर वाले रिष्टेदार कोई नहीं मानेगा पर कुछ अजीब हुआ किस सब मान गए लड़की ने फिल्म की फिल्म फ्लॉप हो गई पर उसके अंदर कुछ बदल गया था सपनों का एक छोटा सा पौधा खिल गया था और ये लड़की बनी हिंदुस्तान के दिलों की धरकन धक धक गर्ल माधरी दिक्षित कॉलेज के दौरान भी माधुरी छोटे-मोटे रोल्स करती रही पर सभी फिल्में फ्लॉप होई लेकिन इन नाकामियों के बावचूद उनका होसला और गुलंद होता गया शूट कर रहे थे हीरे को जैसे जोहरी मिल गया सुभाशी ने माधरी को कर्मा में एक डांस नंबर उफर किया गाने को फिल्म में तो जगा नहीं मिली पर माधरी को सुभाश घाई की अगली फिल्म राम लखन में लीड रोल मिल गया था एक शोमैन के अंदाज में ही सुभाश घाई ने माधरी का लॉंच प्लान किया पर माधरी का लॉंच शायद सबसे बड़े शोमैन ने उपर बैठकर अपने हाथों से प्लान किया था एन चंद्रा की तेजा पहले रिलीज हुई और एक दो तीन करते हुए मोहिनी जैसे सीधे स्वर्ख से स्क्रीम पर उतर आई उसके बाद के दो सालों में माधरी दिक्षित की अठारा फिल्में रिलीज हुई माधरी हर चाहने वाले का सपना बन गई बाकी हिरोईन से माधरी इतनी आगे निकल गई कि उन्हें लेडी अमिता बच्चन तक कहा जाने लगा लोग सिर्क उन्हें देखने ठेटर तक आने लगे माधरी का हर डांस नंबर हिंदी सिनमा की डांसिंग क्वीन के तौर पर उनकी जगा पक्की करता चला गया और हर किरदार उनकी सधी हुई मेचोड एक्टिंग की मिसाल बन गया माधरी आज भी उतनी ही खूबसूरत है वक्त जैसे उन्हें चुर भी नहीं पाया पर गुजरे वक्त के साथ माधरी ने करोनों दिलों को चुआ है आज भी हर लड़की कहती है मुझे माधरी दिक्षत बनना है और हर लड़का उनके लिए कहता है दिल तो पागल है दिल दिवाना है